कक्षा बारहवीं वाले विद्यार्थियों को गणित सब्जेक्ट का मॉडल क्वेश्चन पेपर दिखा रहा हूँ और इसमें जितने भी प्रश्न हैं उसका उत्तर भी मैं आप लोगों को दे दूँगा, ठीक है। तो मैं आप लोगों को एक चीज़ बताना चाहूँगा कि जो मॉडल पेपर इससे चालीस नंबर के प्रश्न आते हैं, तो चालीस नंबर के प्रश्न मॉडल पेपर से आते हैं। अगर इससे ज़्यादा की आपकी तैयारी करना है तो इसके लिए आपको परीक्षा परीक्षा बोध को पूरा प्रैक्टिस करना पड़ेगा। परीक्षा बोध में जो प्रश्न है वहाँ से बहुत सारे प्रश्न आएंगे, लगभग लगभग सारे आते हैं। एक दो प्रश्न जो नहीं आते हैं ना, वो सेम टू सेम उसके टाइप होता है। तो जैसे आपको आइडिया मिल गया कि ये प्रश्न ऐसे बनेगा, तो लगभग लगभग मान बदल के कोई मान को आ, कोई दूसरे प्रश्न को दे देगा, तो सेम टू सेम वैसे ही रहता है ये, ठीक है। तो परीक्षा बोध बहुत अच्छा है और आप उसे ले सकते हो। परीक्षा बोध, परीक्षा सार जिसे भी लेना चाहो ले सकते हो, वहाँ से आप पूरा तैयारी कर लेना, ठीक है। चलो मैं आप लोगों को प्रश्न दिखा देता हूँ और सारे प्रश्नों को उत्तर दे देता हूँ। तो देखो ये जो प्रश्न है वो एक एक नंबर के हैं, चार तक के प्रश्न जो है एक एक नंबर के हैं। तो यहाँ पे देखो ये आव्यूह में दिया हुआ ना, ए आव्यूह दिया हुआ है दो चार तीन दो दिया हुआ है और बी के अंदर में दिया हुआ है एक तीन माइनस दो और पाँच दिया है। दोनों को क्या करना है, जोड़ना है। तो जोड़ने वाला प्रक्रिया तो आपको पता हो कैसे करते हैं, दो एक के साथ जुड़ेगा, जो जो जिस लाइन में और जहाँ पे है ना वो वैसे ही जुड़ेगा, पता है ना आप लोगों को, ठीक है, वैसे ही जोड़ना है। तो जोड़ोगे तो अंत में क्या प्राप्त होगा, तीन एक सात सात इस तरह से प्राप्त होगा, ठीक है। रो और कॉलम आप लोगों को तो पता होगा, रो और कॉलम, ठीक है। रो एक पंक्ति को बोलते हैं और कॉलम क्या है, ऊपर से नीचे, ठीक है। जैसे हम लोग कॉलम देते हैं ना घरों के लिए, सेम वैसे ही कॉलम है, ऊपर से नीचे देखने पे कॉलम कहते हैं। इसके बाद देखो ये जो है समाकलन करने के लिए कहा है, तो cos square d x, cos square क्या है, हाँ cos square x d x दिया हुआ है, का मान ज्ञात कीजिए। तो कॉस का जो ये तो डायरेक्ट हल नहीं होगा, ठीक है, तो इसको कुछ क्या करना पड़ेगा, इसका एक सूत्र लगाना है, सूत्र लगा के तोड़ना पड़ेगा, फिर इसके बाद हल करना है आपको। तो ये देख लो, जैसे कि इसको कॉस स्क्वायर को तोड़ा है तो वन प्लस टू कॉस हुआ, और वन प्लस टू कॉस में अब इसको समाकलन करते क्या है, तो भैया यहाँ पे क्या आ जाएगा, एक में एक्स आ जाएगा और दो है, मतलब दो है तो कितना आ जाएगा वन अपान टू, और इसके बाद क्या है साइन, कॉस का क्या हो जाता है साइन होता है ना समाकलन करने पर, तो minus sine two x upon two, और जो तीसरा मान है उसको सी रख दिया है, सी रखने की जरूरत नहीं है, ऑप्शन में है ही नहीं, ठीक है, चाहो तो रख सकते हो, सी की कोई वैल्यू नहीं है, ये जीरो ही रहेगा, ठीक। चलो आगे देखते हैं, इसके बाद तीसरा प्रश्न मैं दिखाता हूँ। ये तीसरा पर अवकलन समीकरण है ना, तो डी स्क्वायर, इसे मतलब लगभग लगभग तोड़ते जाना है आपको, और इसमें क्या पूछा है, घात पूछा है। चलो देखते हैं क्या क्या निकालना है, कोटि और घात बताना है। तो इसको जब हम लोग डी स्क्वायर इसका वर्ग कर देते हैं पूरा पूरा, तो वर्ग करेंगे तो अंडर रूट कट जाएगा ना, वर्ग करने पर, तो इसके घात कितने हो गए, समीकरण की कोटि जो है वो दो और इसके घात क्या है दो है, ठीक है। डी स्क्वायर और टू घात, तो घात दिए है और डी स्क्वायर जो लिखा है ना वो क्या है, कोटि है इसका। समझ में आ गया, चलो आगे देखो। इसके बाद चौथा प्रश्न है, सदिश दिया हुआ है, तो ए वेक्टर बराबर दो i cap minus seven j cap minus three k cap का परिणाम ज्ञात कीजिए कह रहे हैं। तो परिणाम ज्ञात करना है तो कैसे करोगे, इसको बार लगा दो, बार लगाओगे तो अंडर रूट लग जाएगा, उसमें आई, ये सब क्या होता है, वर्ग हो जाता है ना, वर्ग हो जाता है। तो जे का वर्ग, के का वर्ग, तो ये माइनस में मान प्राप्त होता है, तो ये अंदर में प्लस में हो जाएगा। इस तरह से इसका मान कितना आएगा, बैसठ। इसके बाद खंड ब में आते हैं। खंड ब में देखो मान ज्ञात कीजिए कह रहा है, तो मान ज्ञात करना, ये अब नंबर जो है बढ़ गया है ना, एक एक नंबर के प्रश्न चार तक के था, अब ज़्यादा नंबर के आ रहा है, तो ये दो दो नंबर के हैं मान लो। तो मान ज्ञात कीजिए, तो यहाँ पे देखो साइन दिया हुआ है कोष्टक के अंदर पाई अपान तीन माइनस साइन माइनस वन, कोष्टक के अंदर माइनस वन अपान टू, और इसको क्या करना है, हल करना है। तो जो माइनस वन अपान टू है, अगर मैं इसे देखो पहले ये जानना है कि ये कितने अंश में होता है, वन अपान टू कितने अंश में होता है, वन अपान टू पता है, माइनस को भूल जाओ, माइनस को हम आगे पीछे कर सकते हैं, ठीक है, तो माइनस भूल जाओ, वन अपान टू किसमें होता है, तो वन अपान जो टू है वो तीस अंश में होता है, ठीक है। तो तीस अंश को कैसे लिखेंगे, तो तीस अंश को पाई के रूप में अगर लिखेंगे तो पाई और कितना छः, तो देख लो तीस अंश आ रहा है कि नहीं आ रहा है, एक सौ अस्सी को डिवाइड करके देख लो, ठीक है। तो छः से डिवाइड करोगे एक सौ अस्सी को कितना आएगा, तीस आएगा ना, छः बारह छः अठारह, तो पाई अपान सिक्स इसीलिए यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। कहाँ से आया सोचना मत, ये एक नियम और एक तरीका होता है जिससे हम किसी भी संख्याओं को इस तरह से बांट सकते हैं, ठीक है। तो ये पाई अपान सिक्स आ गया और ये दोनों हल होके पाई अपान टू हो गया, और इसका मान कितना होता है, मतलब पाई अपान टू मतलब नब्बे अंश, और साइन नब्बे अंश का मान कितना होता है, एक, ठीक। इसके बाद छठवां प्रश्न देखो, <coughs> यहाँ पे छठवां प्रश्न है, one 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 A B C दिया है, बी सी और सी ए ए बी बराबर हमें क्या सिद्ध करना है, जो राइट हैंड साइड में वो सिद्ध करना है। चलो हल करते हैं, बहुत आसान रहता है। दो मानों को जीरो कर देते हैं, किसी न किसी कंडीशन में जीरो हो ही जाएगा ना, बहुत आसान है। रो में नियम लगा लो, रो का नियम क्या है, आर वन यहाँ पे देखो, यहाँ पे नीचे में लगाया भी है, R one vector R one minus R two घटा देंगे निकल जाएगा। उसी तरह से तीसरा को भी घटा दो, ठीक है। तो देखो दो मान यहाँ पे क्या हो गया, जीरो हो गया, दो मान जीरो हो गया। अब आप क्या करोगे, एक के सापेक्ष ना आप सिर्फ हल करोगे, एक के सापेक्ष, तो एक के सापेक्ष करोगे तो हल में राइट हैंड साइड ऑटोमेटिकली सिद्ध हो जाएगा, ठीक है। और कुछ नहीं करना है, बस एक दो बार लगा दो नियम, उसके बाद डायरेक्ट हल करो। बिना नियम लगाए भी डायरेक्ट हल कर सकते हो, उसमें बहुत बड़ा बनता है उत्तर, इसीलिए हम छोटे करने के लिए नियम लगाते हैं, ठीक है। सी वन के सापेक्ष विस्तार करने में ये मत देखना, ये आसानी से आप लोगों का उत्तर आ जाएगा, ठीक है। चलो आगे देखो, इसके बाद अवकलन समीकरण यहाँ पे दिया है d y upon d x बराबर one plus y square upon one plus x square को हल कीजिए कह रहा है। तो दिया गया अवकलन समीकरण, ये है अवकलन समीकरण। अब इसको एक को क्या करेंगे, वाई वाले को वाई के साइड में रख लेंगे और एक्स वाले को एक्स के साइड में ले जाएंगे, तो डी वाई डी एक्स हो जाएगा, ठीक है। अब इनका समाकलन कर देते हैं, तो समाकलन करेंगे तो ये सूत्र होता है टेन माइनस वन वाई का सूत्र होगा और ये टेन माइनस एक्स का सूत्र होगा।
ग्यारहवा प्रश्न देखो, बिंदु दिया हुआ है दो चार माइनस पाँच, एक दो तीन भी दिया हुआ है यहाँ पे बिंदु मिलाने वाली रेखा की दृक् कोज्या ज्ञात कीजिए कह रहे हैं। तो इसका जो सूत्र है X two minus X one, Y two minus Y one, ये जो है ना दूरी ज्ञात करने वाला सूत्र है। अब ये जो सूत्र है ये थोड़ा सा बड़ा हो गया है, दसवीं के जो एग्जाम था ना उसमें ये सिर्फ X two minus X one और Y two minus Y one बस होता था और वर्ग होता था, लेकिन इसमें तीन मान है तो क्या होगा, जेड तक के चला गया, ठीक है। तो जेड तक के हल करना है, बस इन सभी के मानों को यहाँ पे रख दो, रखोगे तो यहाँ पे मान प्राप्त हो जाएगा। तो देख सकते हो यहाँ पे एल एम एन का मान निकला हुआ है। इसके बाद बारहवां प्रश्न देखो, बारहवां में है पी ए बराबर आठ दशमलव जीरो दशमलव आठ, पी बी बराबर जीरो दशमलव पाँच और पी बी अपान ए तो जीरो दशमलव चार हो तो सिद्ध कीजिए। तो क्या क्या सिद्ध करना है, दो प्रश्न है इसमें। पहला है P intersection A intersection B और दूसरा है पी ए बी, ठीक है। तो इसको सिद्ध करना है, क्या करोगे, मान बस को तो रखोगे ना और कुछ नहीं करना, मान दिया है रख दो, रखोगे तो सबका मान आ जाएगा। चलो आगे देखते हैं, कुछ खास नहीं है इसमें, जिसमें मान दिया रहता है बस रख के हल करना होता है, जोड़ना घटाना गुणा भाग, चार ही तो नियम है, ये चार के अलावा और कुछ नहीं हो सकता। खंड सा में आते हैं, तेरह तेरहवा प्रश्न है ना, तो खंड सा तेरह वाला जो है वो चर्चा नंबर के क्या, ठीक है, चर्चा नंबर के बहुत सारे प्रश्न अब चर्चा नंबर में आपको देखने को मिलेगा। सिद्ध कीजिए कि नीचे परिभाषित फलन एफ अनुपात एन वेक्टर एन एकांकी तथा आच्छादक दोनों ही हैं। तो यहाँ पे दिया हुआ है एक विषम है कह रहा है, एक सम है कह रहा है। तो विषम है मतलब जब भी आप x की वैल्यू ऐसे मान रखोगे तो आपको विषम संख्या प्राप्त होगा, और x की वैल्यू जब आप जो भी रखोगे तो सम प्राप्त होना चाहिए, ये इसका नियम है। तो x1 और x2, ठीक है, इस तरह से x1 x2, तो यहाँ पे क्या कर दिया इन्होंने x1 one और एक्स टू वाला दोनों को हल कर दिया। तो x one minus x two बराबर माइनस टू, जो असंभव है कह रहा है, इस प्रकार से आपको हल करना है। तो यहाँ पे देख सकते हो फिर आगे एक्स वन एक्स टू दोनों विषम है, अगर कंडीशन में दोनों विषम लेते हैं तो एक्स वन एक्स टू दोनों बराबर प्राप्त होगा, ठीक है। आगे देखते हैं, और दोनों को सम लेंगे तो भी दोनों मान बराबर होंगे। तो ये रहा इसका पूरा उत्तर। और ये नीचे में कुछ फॉर्मेलिटी लिखा है एफ एकांकी वाला, या ये आप लोग लिख लेना, ठीक है। इसके बाद अथवा, क्योंकि चर्चा नंबर के प्रश्न है तो अथवा भी आपको देखने को मिलेगा, तो जितने प्रश्न है उसमें अथवा को भी तैयारी करना है आपको, ठीक है। सबको प्रश्न, जितने भी प्रश्न सबको पढ़ना है, तभी आपका पूरा पूरा नंबर आ पाएगा, मतलब अच्छा नंबर आ पाएगा, ठीक है। देखो यदि यहाँ पे दिया है एफ एक्स का मान दिया है एक्स बराबर नहीं है दो अपान तीन हो तो सिद्ध कीजिए कि सभी एक्स बराबर नहीं दो अपान तीन के लिए एफ ओ एफ एक्स बराबर एक्स के है तो एफ का प्रतिलोम फलन क्या है। तो <coughs> यहाँ पे हल देखो, एफ एक्स बराबर चार एक्स प्लस तीन अपान छः एक्स माइनस चार यहाँ पे दिया है, ठीक है। इसको हल करोगे तो एफ ओ एफ एक्स जो है इसका मान जो है ना ओ एफ एक्स वाला है, इसका मान बताया, यहाँ पे ये रख देना है, एफ एक्स का मान है ये। और उसके बाद इसको हल करोगे तो ये पूरा ये मान जो नीचे में वो आ जाएगा। और इसका जो दूसरा रूप है जो प्रतिलोमक फलन निकालने के लिए है, तो आप इसको थोड़ा सा हल करोगे ये निकल जाएगा, ठीक है। दो पार्ट में दिखा रहा हूँ मैं आपको। और इसके बाद चौदहवां प्रश्न देखो, टेन माइनस वन इसका मान है और यहाँ पे टेन माइनस वन यहाँ पे दो मान दिया है ना, तो पाई अपान फोर हो तो सिद्ध तो हो तो एक्स का मान ज्ञात कीजिए। एक्स का मान ज्ञात करने यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस प्रकार से है, आ, दोनों को हल कर दिया गया है टेन में, ठीक है। आगे देखते हैं, इसका कुछ हिस्सा जो है यहाँ पे है, तो ये रहा इसका उत्तर पूरा। फिर टेन माइनस वन है, ठीक। अभी इस साल तो मैं आप लोगों को नहीं पढ़ा रहा हूँ टेंथ वालों ट्वेल्थ वालों को, लेकिन अगले साल ट्वेल्थ वालों का ना पूरा कंप्लीट रहेगा ये जो गणित है ये। और आने वाले सारे प्रश्नों को मैं आप लोगों को बता दूंगा कैसे प्रश्न आते हैं, कैसे आपको तैयारी करना है, ठीक है। वो सारे टाइप और आइडिया बहुत आसान और सरल तरीके से, बाकी आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, बस आने वाले प्रश्नों को पढ़ो और अच्छे नंबर पाओ, अच्छे नंबर पाओ, ठीक है। यहाँ पे यहाँ तक हो गया, फिर यहाँ से इतना। इसके बाद पंद्रह प्रश्न है। पंद्रह प्रश्न में अब क्या है, बहुत सारे प्रश्न हैं, मतलब जितना दिखाऊंगा उसका दोगुना प्रश्न, उनतीस प्रश्न है। तो उनतीस प्रश्न में आप मान लो कि साठ साठ प्रश्न, उनतीस साठ पचास प्रश्न के आसपास मैं आपको दिखाऊंगा। तो अभी मैं आपको सिर्फ उत्तर दिखाते जा रहा हूँ। यह अवकलन है, बहुत आसान होता है। ये रहा उत्तर। और सोलहवां प्रश्न देख लो, सोलहवां प्रश्न ये बहुत आसान आसान प्रश्न है। जितने मान जीरो हो सकते जीरो कर लो, उसके बाद एक एक के साथ हल करोगे ऑटोमेटिकली उत्तर आ जाता है। तो ये सबसे सरल मुझे ये विधि लगता है और इसका आधा हल जो है यहाँ पे है, ठीक। इसके बाद सत्रहवां प्रश्न देखते हैं। एक घन का आयतन वाला है ना, नौ सेंटीमीटर की दर से बढ़ा है, तो यदि इसके कोर की लंबाई दस सेंटीमीटर हो तो इसके पृष्ठ का क्षेत्रफल किस दर से बढ़ रहा है, तो ये बताना है। तो ये रहा, ठीक, घन आयतन, और इसका कुछ हिस्सा जो है यहाँ पे है और कुछ हिस्सा जो है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। इसके बाद अथवा प्रश्न देखो, अंतराल ज्ञात कीजिए कह रहा है, तो दो एक्स तीन घात है माइनस पंद्रह एक्स प्लस सोलह एक्स प्लस एक वर्धमान का ह्रासमान। तो इसका उत्तर मैं आपको दिखा देता हूँ, ये रहा यहाँ तक। और ये बहुत बड़ा बड़ा उत्तर है, तो समझा के तो बता सकता था लेकिन टाइम बहुत वेस्ट होगा, इसलिए देख लो, ठीक है। ये प्रश्नों की तैयारी आपको करके रखना है। इसके बाद अगला देखते हैं, ये रहा अट्ठारहवां प्रश्न।
ठीक है, ये प्रश्न बैंक से लिया है क्योंकि प्रश्न बैंक से भी प्रश्न आएगा तो हमें छोड़ना तो नहीं है, सबको पढ़ना है। तो ये रहा, मान ज्ञात कीजिए कह रहा है। अब यहाँ पे इसका कुछ हिस्सा यहाँ तक के है और कुछ हिस्सा यहाँ तक के, यहाँ तक के मैं कंप्लीट है। ठीक है, सूत्र बस याद करना है, ये सबसे ज़्यादा ना सूत्र की वजह से टफ रहता है। फिर उन्नीसवां प्रश्न देखो, ये रहा उन्नीसवां प्रश्न और इसका कुछ हिस्सा यहाँ पे है लेफ्ट हैंड साइड में और ये कुछ हिस्सा लेफ्ट हैंड साइड के यहाँ पे है। ठीक है, ये यहाँ यहाँ तक के कंप्लीट है। चलो आगे देखते हैं, इसके बाद बीसवां प्रश्न देखो, ये रहा बीसवां प्रश्न, पी और क्यू का मान दिया हुआ है और इसमें विस्थापन होता है, कह रहे क्या ज्ञात करना है भैया, बलों द्वारा किया गया कार्य ज्ञात किए, कार्य ज्ञात करना है। तो डी का मान देख लो और इसका कुछ हिस्सा जो है वो यहाँ पे है, ये रहा। फिर इक्कीसवां प्रश्न देखो, नौ प्रश्न और बचा है। ठीक है, नौ प्रश्न आपको और दिखा रहा हूँ मैं। तो ये रहा यहाँ तक, फिर इसका यहाँ तक के हो गया। ठीक है, और बाईसवां प्रश्न देख लो, एक थैले वाला है, तो ये तो शायद ताश के पत्ते जैसा है ना, तो ताश के पत्ते वाला टाइप का प्रश्न रहेगा, तो प्रायिकता उक्ता वाला है ना, तो सरल रहता है ऐसे प्रश्न। यहाँ तक और कुछ हिस्सा जो है ये वो यहाँ तक, ठीक है, ये रहा कंप्लीटेड है यहाँ पे। फिर इसमें तेईसवां प्रश्न देखते हैं। तेईसवां देखो, ये रहा पासों के जोड़े वाला है ना, तीन बार उछालने पर आ, संख्या प्रति प्रायिकता बटन बंटन ज्ञात किए, प्रायिकता बंटन ज्ञात करना है। तो x zero one two three संभव मान करता है, तो ये रहा पी ए छः पाँच छत्तीस बराबर वन अपान सिक्स। द्विक प्राप्त न होने की प्रायिकता यहाँ तक के, और ये रहा यहाँ तक के। ठीक, इसके बाद खंड द, अब आया खंड द, अब ये छः छः नंबर के प्रश्न रहेगा खंड द में। ठीक है, चौबीस से लेके जो प्रश्न है वो छः छः नंबर के हैं। तो छः छः नंबर के प्रश्न अब देखते हैं, बहुत बड़ा बड़ा उत्तर जाएगा इसका, मैं आपको दिखाते चल रहा हूँ। ये है और यहाँ तक के, ठीक है, यहाँ तक के कंप्लीटेड है। फिर पच्चीसवा देखो, ये वाला प्रश्न है और इसका आधा हिस्सा जो है वो आपको राइट हैंड साइड में देखने को मिलेगा, ये रहा यहाँ तक के देख लो, और कुछ हिस्सा है वो यहाँ तक के रहेगा। ठीक है, इसके बाद छब्बीसवां प्रश्न देखो, छब्बीसवां प्रश्न में सिद्ध करना है। सिद्ध करने वाला प्रश्न जितना सरल कोई प्रश्न नहीं होता है, क्योंकि पहले से बता दिया कि उत्तर ये आएगा, बस वो उत्तर को आपको लाना है, जो ट्रिक आपको आता है, जो तरीका आता है उसे सिद्ध करना है। तो सबसे सरल मुझे लगता है सिद्ध करने वाला। फिर ये सत्ताईसवां प्रश्न है, परवलय वाई बराबर फोर फोर ए एक्स और रेखा वाई बराबर एम एक्स के बीच घिरे क्षेत्र के क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए वाला है ना। तो देखो मूल बिंदु तो हमेशा जीरो जीरो रहता है यहाँ तक के, और कुछ हिस्सा यहाँ तक के है। फिर अथवा है इसमें, अथवा प्रश्न देख सकते हो, ये रहा। मैं आपको फास्ट दिखाता हूँ थोड़ा सा, ये रहा। सूत्र से देखो, ये सूत्र है, फिर इसका कुछ हिस्सा यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। इसके बाद अट्ठाईसवां प्रश्न, तो ये अट्ठाईसवां प्रश्न है, आर आर वेक्टर दिया हुआ है, ठीक है। ये कुछ हिस्सा यहाँ तक के और अंतिम हिस्सा मैं आपको दिखाता हूँ, एक मिनट इसका, हाँ ठीक है, अंतिम हिस्सा हो गया। अब ये अथवा आ गया, ये यहाँ तक देख लो और ये भी। फिर उनतीसवां प्रश्न, ये रहा उनतीसवां प्रश्न, और उनतीसवां प्रश्न के कुछ हिस्सा जो है यहाँ पे है लेफ्ट हैंड साइड में, ये उसका आकृति है और ये रहा इसका पूरा सॉल्यूशन। और ये रहा उनतीसवां प्रश्न का जो, एक सेकंड, हाँ अट्ठाईसवां उनतीसवां अथवा, ये अथवा है यहाँ तक के, ठीक है। और ये हाँ यहाँ पे आएंगे उनतीसवां, एक मिनट वैसे में एक सेकंड एक सेकंड ज़्यादा आ गया क्या, हाँ ये रहा यहाँ पे है, ठीक है। और ये रहा इसके अंतिम, ठीक है। तो कुछ इतने प्रश्न हैं। अब इन सभी प्रश्नों को आपको तैयार कर लेना है। फिलहाल मैं आपको समझाना चाहता था लेकिन वीडियो बहुत लंबा हो रहा है, तो प्रश्नों को परीक्षा बोध में टिक कर लेना या परीक्षा साल में टिक कर लेना। टिक करने के बाद ये आसानी से आपको मिल जाएगा, ठीक है। ये पूरा का पूरा ब्लूप्रिंट से बना है, ब्लूप्रिंट के हिसाब से तैयार हुआ है। अगर आपको इसको ढूंढने में कोई दिक्कत आ रहा है ना तो ब्लूप्रिंट को देखना, ब्लूप्रिंट में बताएगा कि इस अध्याय से एक नंबर के प्रश्न आए तो वो प्रश्न एक नंबर वाला वही वही अध्याय में मिलेगा जिस अध्याय में बताया है।